ब्यावर से बड़ी खबर है जा मॉर्णिंग वॉक पर निकले युवक का शव मेरिज गार्डन के पास मिला सेदरा रोड इस्तित मेरिज गार्डन के पास ये शव मिला महवीर गंज निवासी मंजीत सिंग का शव मिला है शव के पास खून से सने पत्थर मिले सूचना बाकर सिटी थाना पुलिस मौके पर पहुंची घटना इस्तल पहुंची शव को जिला अस्पताल की मोर्चरी में रखवाय गया अस्पताल में बड़ी संख्या में सिक समाच के लोग पहुंचे परिजनों ने हत्या का संदे जटाते हुए कारवाय की मांग उठाई सिटी थाना पुलिस पूरे मामले की परताल में जुकी है बड़ी संख्या में सिक समाच के लोग अस्पताल पहुंचे सूचना पाकर सिटी थाना पुलिस भी घटना इस्तल पर पहुंची पर निकले यूवक का मैरीज गारण के पास ये शव मिला था जिसके बाद यहां हरकम मज गया शव के पास खून से सने पत्थर भी मिले और इस खबर पर अधिक जानका ने के लिए हमारा साथ जुड़ गए हमारे समाद अतार शाम शर्मा शाम क्या पूरा मामला है एक यूवक जो की मौनिंग बॉक करने निकला था मैरीज गारण के पास उसका शव मिलता है और अब सिक समाज की कई लोग इस समय अस्पताल के बाहर पहुंचे हुए हैं क्या कुछ अपडेट इस खबर पर मैं बदाना चाओंगा आपको यह रोजाना की तरह मौनिंग ओप निकला था और चेह बजे के करीब जो चांगेट है सहर का वहां पे कुछ लोगों से मुलाकार प्यूभी है और चाड़े साथ बजे के तरीज यह सव चांगेट से एक किलो मेंटर तूर एक रिसोर्ट के बाहर मिला है परीजनों को अप्या की आशंका है मौके पर तो शबूत मिले हैं इसके अधार पर भी हत्या का पूरा शक नहीं किया जा रहा है शिक समाज के लोग तूटे हुए हैं फिलाल सभ वो जिला श्वादाल की मोर्चरी में रखा है और समाज के लोग और परिजन भी इस पूरे मामले को लेकर कारवाई की मांग कर रहे हैं पुछी सौरब ठीक है पुलिस प्राशासन का क्या कैना इस पूरे मामले पर कि पूलिस का यह क्याना है कि जो सिक्यी फुटेज जो गटना इसतल के आच पास जो डुगान और जो कुछ मकानों के बाहर जो फुटेज हैं मोंहको खंगला जा रहा है और पुलिस पूरे मामले में शाम तक कुछ खुलाशा करने की दावा भी कर रही हैं ठीक है जड़े बहुत बहुत धन्यवाद शाम इस तमाम जानकर के लिए. बहुत बहुत जानकर के लिए निच्चीत है. पांच-पचास से मुझे मिलके गया था जो हुआ सारे के लिए निच्चीत हैं.